हेलो बच्चों, this is O.P. GUPTA, your math mentor on this beautiful channel of yours, MATHEMATICIA By O.P. GUPTA. तो आज के क्लास 11th के लेक्चर में we are going to discuss MCQ test number 3। कौन सा टॉपिक होने वाला है? तो जैसे कि आप लोग देख पा रहे हैं, today we are going to take MCQ test on Trigonometric Functions। तो चलिए जरा अपनी क्लास शुरू करते हैं। लेकिन एक सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन आप लोगों को मैं देना चाहूंगा, और वो ये कि आपके चैनल पे एमसीक्यू टाइप के टेस्ट ऑलरेडी डिस्कस हो चुके हैं चैप्टर 1 एंड चैप्टर 2 के लिए। सब्जेक्टिव टेस्ट भी डिस्कस हो चुके हैं सेट्स थ्योरी के लिए, रिलेशंस एंड फंक्शंस के लिए, Trigonometric Functions के लिए, कॉम्प्लेक्स नंबर्स के लिए एंड लीनियर इनइक्वालिटीज के लिए। अगर अभी तक आप लोगों ने ये सब्जेक्टिव एंड MCQ test नहीं देखे हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको डायरेक्ट लिंक्स मिल जाएंगे, आप लोग उन सभी टेस्ट को भी एक्सेस करके अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रांग बना सकते हैं। ठीक है, चलें आगे, आगे बढ़ते हैं जरा और एक काम और करते चलते हैं। इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को शेयर कर दो और इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है बच्चों, now let's move to discuss the solution of MCQ test number 3, that is Trigonometric Functions का एमसीक्यू टेस्ट। चलिए बच्चों, तो ये रहा बच्चों MCQ test number 3, Trigonometric Functions का टॉपिक है। यहां पर आपको करेक्ट ऑप्शन मार्क करने होंगे, हर क्वेश्चन एक नंबर का होने वाला है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में क्या बोला हुआ है बच्चों, the least value of sin x into cos x, यानी sin x into cos x इस फंक्शन का आपको सबसे छोटा वैल्यू बताना है। कैसे करेंगे, ध्यान से कंसेप्ट सीखना बच्चों। ये जो एक्सप्रेशन दे रखा है ना, अगर इसे मैं 2 से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दूं तो वन बाय टू मतलब 2 से डिवाइड कर दिया और 2 से मल्टीप्लाई भी करने के लिए बोला था मैंने, तो आपको कुछ ऐसा मिलेगा। ठीक है, अब ये जो ब्रैकेट में है ये कौन सा फॉर्मूला है बच्चों, साइन टू एक्स बन जाएगा ये ब्रैकेट वाला, 2 साइन ए कॉस ए यानी साइन टू ए, तो आपको मिलेगा बाहर वन बाय टू और ब्रैकेट के अंदर जो है वो बन गया साइन टू एक्स। ठीक है, तो बेसिकली हमें इस फंक्शन के लिए सबसे छोटी वैल्यू बतानी है, इसकी वैल्यू या फिर इसकी वैल्यू, बात सेम है, मैंने सिंप्लीफाई करके इस एक्सप्रेशन को इसमें कन्वर्ट कर दिया है। अब यहां पर कंसेप्ट क्या होगा बेटा, साइन थीटा का जो रेंज होता है ये minus one to one in the close interval vary करता है for all theta belonging to real numbers. यानी अगर थीटा कोई भी रियल एंगल होगा तो साइन थीटा का जो आंसर है वो माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में आएगा। ठीक है, अब इस कंसेप्ट के बेसिस पे अगर मैं इसे देखूं, जो हमारे पास गिवन फंक्शन था जिसको मॉडिफाई करके हमने ऐसा बनाया है, तो यहां पर साइन टू एक्स का भी रेंज माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में ही चलेगा। मैं ये कह रहा हूं कि sin 2x की वैल्यू भी इस तरीके से होगी for all x belonging to real numbers. ठीक है, अगर x real होगा तो 2x भी रियल होगा। अब इस पूरे एक्सप्रेशन में अगर मैं 2 से डिवाइड कर दूं या फिर 1 बाई टू से मल्टीप्लाई कर दूं, ऐसे भी कह सकते हो, तो आपको मिलेगा माइनस हाफ और ये बीच में आएगा one by two into sine two x और ये हो जाएगा ऐसे। समझ गए? अब ये जो मिडिल में आपको दिख रहा है ये यहां पर आपको पहले मिल चुका है जब मैंने इसको सिंप्लीफाई किया था। तो इस एक्सप्रेशन का मिनिमम वैल्यू क्या है? माइनस हाफ। मैक्सिमम वैल्यू क्या है? हाफ। यानी इसका रेंज क्या बनेगा ये आपको एडिशनली बता रहा हूं, इस क्वेश्चन में रेंज नहीं पूछा हुआ है। इस एक्सप्रेशन का रेंज क्या बनेगा? It will be minus half comma half close interval. समझ गए? तो अब इस एक्सप्रेशन का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा ये आप मुझे कमेंट करके बताना। फिलहाल इसका मिनिमम वैल्यू यानी लीस्ट वैल्यू क्या होने वाला है, तो माइनस हाफ, माइनस हाफ यानी ऑप्शन बी को आप चेक कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर वन के लिए ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आपसे मैंने इस एक्सप्रेशन का यानी इसका यानी इसका मैक्सिमम वैल्यू पूछा है जो आप मुझे कमेंट करके बताएंगे। ठीक है, चलिए अगले क्वेश्चन यानी क्वेश्चन टू की तरफ बढ़ते हैं। तो ये रहा बच्चों क्वेश्चन नंबर टू। यहां पर हमें इस प्रोडक्ट का वैल्यू निकालना है। अब यहां पर हो क्या रहा है, cos one degree, cos two degree, cos three degree, मतलब एंगल्स पे फोकस करना, वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री डिग्री से लेकर 179 डिग्री तक जा रहा है। सारे फंक्शन कॉस के हैं और ये सब मल्टीप्लाई हो रहे हैं। ठीक है, अब यहां पर एंगल्स पे फोकस करने के लिए बोला था मैंने, तो वन डिग्री, टू डिग्री, थ्री degree मतलब अगला होगा फोर डिग्री वाला, उसके बाद होगा फाइव डिग्री वाला। इसी तरीके से बीच में कहीं पर एक कॉस फंक्शन मिलेगा जिसका एंगल होना चाहिए 90 डिग्री, भाई ये भी मिलेगा बीच में कहीं ना कहीं। ठीक है, अब आप लोगों को पता होगा कॉस 90 डिग्री का वैल्यू क्या होता है, जीरो होता है ना। ठीक है, अब इस पूरे मल्टीप्लीकेशन में एक जगह पे कॉस 90 डिग्री आएगा जिसकी वैल्यू है जीरो। कहने का मतलब इस पूरे प्रोडक्ट में एक नंबर जीरो भी होगा। अब जीरो से किसी भी नंबर को मल्टीप्लाई करते हैं तो रिजल्ट क्या आता है, जीरो ही आता है ना। मतलब यहां पर ऑप्शन सी वाले को चेक करिए, क्वेश्चन टू का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, क्वेश्चन थ्री को देखते हैं। क्वेश्चन थ्री में क्या है बच्चों, the value of this expression. आपको इस एक्सप्रेशन का वैल्यू निकालना है। तो एक छोटा सा फॉर्मूला बता रहा हूं, ध्यान से सुनना। Cos 2a One minus tan square A upon one plus tan square A, ठीक है। इसे देखिए और इसे देखिए, कुछ सिमिलर है लेकिन एग्जैक्ट सेम नहीं है। मेरा मतलब यह है कि माइनस वाला नीचे आ गया, प्लस वाला ऊपर आ गया क्वेश्चन में, जबकि होना ऐसे चाहिए था फॉर्मूले के अकॉर्डिंग। तो कोई बात नहीं, ये जो पूरा एक्सप्रेशन है अगर मैं इसे वन अपॉन कॉस ऐसे करके लिखूं तो हो क्या रहा है फॉर्मूले के हिसाब से, एंगल का डबल हो रहा है, समझ रहे हो। तो यहां पर एंगल है 15 डिग्री, मतलब इसका डबल करोगे सो टू टाइम्स 15 डिग्री, समझ गए। आप इसे क्या लिख सकते हो, वन अपॉन कॉस 30 डिग्री, और कॉस 30 की वैल्यू क्या होती है, उसका आपको रेसिप्रोकल लेना है। कॉस 30 रूट थ्री बाई टू होता है, उसका रेसिप्रोकल करोगे टू बाई रूट थ्री आएगा। ऑप्शन सी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर थ्री का ऑप्शन सी सही हो गया। ध्यान से देखिए फॉर्मूला कौन सा यूज हुआ है, यहां मैंने बताया था आपको, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ। इसमें क्या है बच्चों, if sine theta plus cos theta is equal to one, तो आपको साइन टू थीटा की वैल्यू निकालनी है। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, कैसे होगा ध्यान से देखना। जो गिवन है ना, इसमें स्क्वायरिंग कर दो, स्क्वायरिंग बोथ साइड। तो जैसे आप स्क्वायरिंग करेंगे ना, ये होगा sine theta plus cos theta का whole square is equal to one square, मतलब उसको डायरेक्टली वन भी रख सकते हो आप। यहां पर a plus b whole square वाला फॉर्मूला लगा दो एलएचएस में, तो sine square theta plus cos square theta plus two sine theta into cos theta is equal to one, ठीक है। क्लास टेंथ का फॉर्मूला अगर आपको ध्यान हो, sine square theta plus cos square theta मतलब वन होता है, ठीक है। तो इसे आप लिख लो one plus two sine A cos A. आज की क्लास में क्वेश्चन वन में मैंने यही फॉर्मूला अप्लाई किया था, तो ये बन जाएगा sine two theta, that is equal to one. इस वन को आप अगर आरएचएस में शिफ्ट करेंगे तो साइन टू थीटा क्या बनेगा, वन माइनस वन यानी जीरो। तो साइन टू थीटा की वैल्यू निकालनी थी तो आंसर आ गया जीरो, यानी ऑप्शन डी को मार्क कर लेते हैं। क्वेश्चन फोर का ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला हुआ है बच्चों, if alpha plus beta is equal to three pi by four, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है one minus tan alpha into one minus tan beta, ठीक है। इसकी वैल्यू बतानी है। Alpha plus beta three pi by four दे रखा है, दोनों तरफ टेन फंक्शन अप्लाई करो। अब टेन फंक्शन क्यों अप्लाई किया बच्चों, जिसकी वैल्यू निकालनी है ना उसमें भी टेन फंक्शन है, इसलिए अप्लाई किया। टेन थ्री पाई बाई फोर की वैल्यू क्या होती है? Tan three pi by four के लिए आपको ऐसे करना पड़ेगा, इसकी बात कर रहा हूं, pi minus pi by four. So tan pi minus theta मतलब कौन सा क्वाड्रेंट है, देखो diagram, pi minus theta second quadrant में टेन फंक्शन नेगेटिव होता है, यानी माइनस का टेन पाई बाई फोर यानी माइनस का वन, ठीक है। टेन पाई बाई फोर की वैल्यू वन आएगी, बाहर नेगेटिव फ्री मिल गया क्योंकि जो एंगल थ्री पाई बाई फोर था वो सेकंड क्वाड्रेंट का था जिसमें टेन फंक्शन नेगेटिव होता है, मतलब इसकी जगह माइनस वन हम रख देंगे। एलएचएस में टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला क्या होता है बच्चों, तो tan alpha plus tan beta upon one minus tan alpha into tan beta, now that is equal to minus one, ठीक है। अब यहां से क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं और चलिए जरा अपने सॉल्यूशन की तरफ बढ़ते हैं। So we will have tan alpha plus tan beta is equal to minus one into one और फिर ये माइनस माइनस प्लस का tan alpha into tan beta हो जाएगा, ठीक है। इन दोनों को उठा के उस तरफ शिफ्ट करते हैं तो यहां पर जीरो बचेगा, इधर क्या हो जाएगा, this is tan alpha into tan beta, minus one को बाद में लिखूंगा, अभी इन दोनों को उधर शिफ्ट किया है तो माइनस का टेन अल्फा माइनस का टेन बीटा, और यहां पहले से एक माइनस वन था जिसे मैंने अभी तक लिखा नहीं था, आरएचएस वाले इस माइनस वन की बात हो रही है। अब इन दोनों में से कुछ कॉमन दिख रहा है आपको, तो we can take minus tan alpha common इसमें से और इसमें से, तो माइनस टेन अल्फा कॉमन लोगे तो यहां पर वन बचेगा और यहां पर होगा माइनस का टेन बीटा, ठीक है। फोकस करना मैं क्या कर रहा हूं, मैंने माइनस टेन अल्फा कॉमन लिया है, ठीक है, इन दोनों में से। अच्छा यहां पर देखना, अभी माइनस टेन बीटा तो पहले से ही है, ठीक है, तो अगर मैं यहां पर ऐसे कर दूं plus one minus tan beta, ये प्लस वन मैंने अपने आप लिखा है तो माइनस वन भी अपने आप लिखना पड़ेगा, और एक माइनस वन पहले से ही है, ठीक है, और इस तरफ यानी एलएचएस में जीरो है, ठीक है बच्चों। अब यहां से ये माइनस वन और माइनस वन यानी माइनस टू बनेगा, इसे उठा के आप एलएचएस में शिफ्ट करेंगे तो प्लस टू हो जाएगा, ठीक है, याद रखना एलएचएस में प्लस टू करने के लिए बोल रहा हूं मैं, तो ये बना टू, ठीक है। अब यहां पर ये दोनों तो हट चुके हैं, ये बचा हुआ है और ये बचा हुआ है, ये बचा हुआ है, ये ब्रैकेट वाला देखो one minus tan beta, one minus tan beta common आ जाएगा, तो आपको क्या मिलेगा, वन माइनस टेन बीटा कॉमन लिया, one minus tan beta common लिया तो minus tan alpha plus one बचेगा, minus tan alpha plus one, ठीक है, क्लियर है बच्चों? इस माइनस टू को मैंने इधर शिफ्ट कर दिया था, प्लस टू हो चुका है, आप देख सकते हो। अब यहां पर बस मुझे रीअरेंज करना है, इसे आप ऐसे लिख लो वन माइनस टेन अल्फा, इसे आप लिख लो वन माइनस टेन बीटा, ये तो पहले से वन माइनस टेन बीटा ही है, और इस टू को आप अब इधर लिख दो, समझ गए? तो आपको इसी की वैल्यू निकालनी थी, one minus tan alpha into one minus tan beta, मतलब आंसर ऑप्शन सी में है। क्वेश्चन नंबर फाइव का ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेंगे बेटा। क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या बोला हुआ है बच्चों, if sine x is equal to minus half, x कौन से क्वाड्रेंट में है? Pi comma three pi by two, तीसरा क्वाड्रेंट है, ठीक है, इसीलिए साइन की वैल्यू नेगेटिव है। आपको वैल्यू निकालनी है कॉस थ्री एक्स की, cos three x, sine x minus half है, मतलब थर्ड क्वाड्रेंट का कौन सा एंगल होगा ये, तो pi plus pi by six होना चाहिए। I mean to से कि अगर x seven pi by six होगा तभी जाके साइन की वैल्यू माइनस हाफ आएगी। x यहां पर थर्ड क्वाड्रेंट का एंगल होना चाहिए था, तो पाई प्लस थीटा किया गया है ताकि थर्ड क्वाड्रेंट में एंगल पहुंच जाए, समझ गए? पाई प्लस थीटा तभी तो बनेगा थर्ड क्वाड्रेंट, और यहां लिखा हुआ है, ठीक है। तो basically angle x must be seven pi by six, तभी जाके साइन की वैल्यू माइनस हाफ आएगी। तो यहां पर कंपैरिजन करके मुझे पता चल गया कि x की वैल्यू है सेवन पाई बाई सिक्स। आपको वैल्यू निकालनी है cos three x की, ठीक है जी। तो अब यहां से x पता चल चुका है, तो थ्री एक्स क्या होगा, थ्री एक्स, थ्री से मल्टीप्लाई करो दोनों तरफ, तो ये बनेगा सेवन पाई बाई टू, ठीक है बेटा। अब इस एंगल में कुछ स्पेशल है, क्या स्पेशल है अभी डिस्कस करेंगे, वेट करिए। आपको निकालना था cos three x, और यहां पर थ्री एक्स का मतलब है seven pi by two, seven तो ऑड नंबर है और पाई बाई टू मतलब 90 डिग्री, ठीक है। जब भी पाई बाई टू का ऑड इंटीग्रल मल्टीपल ऐसा एंगल कॉस फंक्शन को मिलेगा तो इसका आंसर होता है जीरो। मैंने कंसेप्ट क्या बताया, ध्यान से सुनना। अगर कॉस थीटा जीरो है then ये जो एंगल थीटा है it will be odd integral multiple of pi by two.
समझ गए? तो एंगल में पाई बाय टू दिख रहा है, मतलब 90 डिग्री, इसके साथ में एक ऑड इंटीजर मल्टीप्लाई है that is 7, तो 7 पाई बाय टू ये वाला एंगल अगर कॉस फंक्शन को मिलेगा तो इसका आंसर जीरो हो जाएगा। ये रहा कंसेप्ट, ठीक है बच्चों। तो इस कंसेप्ट के बेसिस पे कौन से वाला ऑप्शन ठीक हो जाएगा? Option A is correct. Question sixth का ऑप्शन ए सही हो गया, ठीक है बच्चों। इस कंसेप्ट को ध्यान रखना, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, क्लास ट्वेल्थ में भी काम आएगा। Now let's move to the next question. Now we have question number 7। इसमें क्या बोला हुआ है बच्चों? If p is equal to 2 sin square x plus cos square x, then p lies in the interval. ठीक है, तो बेसिकली यहां पर आपको ये जो फंक्शन दे रखा है जिसका नाम p है, इसका रेंज निकालना है। तो कैसे करेंगे बच्चों, ध्यान से सुनना। यहां पर RHS में 2 sin square x दे रखा है ना, इसको आप ऐसे लिखो sin square x plus sin square x, और फिर ये cos square x तो पहले से ही है, ठीक है। अब एक sin square x को cos square x के साथ ब्रैकेट में रख लो, ठीक है, इसकी वैल्यू 1 हो जाएगी, क्लास टेंथ का फॉर्मूला। तो बेसिकली आपके पास कुछ ऐसा बनके ये फंक्शन p आ जाएगा, ठीक है। अब आज की क्लास में ऑलरेडी मैं आपको बता चुका हूं sin x function का रेंज इस इंटरवल में होता है। क्वेश्चन नंबर 1 याद है आपको? sin x function का रेंज माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में होता है। यानी अगर मैं नंबर लाइन पे आपको बताऊं तो ये रहा माइनस वन, ये रहा वन, तो sin x function की वैल्यू माइनस वन से लेकर वन इस इंटरवल में चलेगी। माइनस वन भी इंक्लूड होगा और वन भी इंक्लूड होगा, ठीक है बच्चों। यहां तक सारी बातें क्लियर हैं आप लोगों को, ठीक है बच्चों। अब बेसिकली हमारे फंक्शन में ना sin x का स्क्वायर दे रखा है और यहां पर sin x के बारे में हमने अभी डिस्कस किया है, यानी sin x का जो आंसर है, यानी इसका जो आउटपुट है वो नेगेटिव नंबर भी होगा, पॉजिटिव भी होगा और जीरो भी होगा। बट क्योंकि हमें sin square x के बारे में बात करनी है तो एक प्यारा सा कंसेप्ट सुनना। किसी भी रियल नंबर का जब आप स्क्वायर करते हैं तो जो आंसर आता है वो कभी नेगेटिव नहीं होता है। मतलब आंसर कैसा आएगा, या तो जीरो आएगा या फिर पॉजिटिव आएगा। जीरो का स्क्वायर करोगे तो जीरो रहेगा, नेगेटिव नंबर का स्क्वायर करोगे तो पॉजिटिव मिलेगा, पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर करोगे तो भी पॉजिटिव मिलेगा। I am talking about real numbers, ठीक है। तो यहां पर sin x का जो आउटपुट है वो नेगेटिव भी है, पॉजिटिव भी है और जीरो भी है। लेकिन जैसे ही sin square x हम लेने वाले होंगे तो फिर इसका आंसर, sin square x का आंसर नेगेटिव नहीं होगा, या तो जीरो होगा या जीरो से बड़ा होगा, लेकिन कहां तक, तो वन तक। यानी अब इस चीज को अगर मैं नंबर लाइन पे दिखाऊं तो यहां पर कहीं जीरो है, साइन स्क्वायर एक्स का आंसर जीरो से लेकर वन इस इंटरवल में चलेगा। ये साइन स्क्वायर एक्स का इंटरवल हमने नंबर लाइन पे दिखा दिया आप लोगों के लिए, ठीक है। अब इस चीज को लेकर अपने फंक्शन पी तक हमें पहुंचना है। इस पूरी इनइक्वालिटी में अगर मैं वन ऐड कर दूं, वन क्यों ऐड करेंगे, फंक्शन पी में देखो sine square x plus one दे रखा है, तो इस पूरे में वन ऐड करोगे तो zero plus one, zero plus one, sine square x plus one और यहां पर वन प्लस वन। तो बेसिकली ये तो वन बन जाएगा, ये मिडिल में आपका फंक्शन पी आ गया, चेक करके देखो, ठीक है, और इधर हो जाएगा वन प्लस वन यानी टू। कहने का मतलब ये हुआ, यहां से अपना आंसर आप कंक्लूड कर सकते हो कि p का रेंज बनेगा p belonging to one comma two in the close interval. तो one comma two in the close interval, option B को आप चेक करिए, क्वेश्चन नंबर सेवंथ का ऑप्शन भी सही हो गया, ठीक है। आगे चलते हैं बच्चों नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन एट की तरफ। So now we have question number eight. इसमें क्या दे रखा है बच्चों, अगर x इस इंटरवल में हो तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है, वन माइनस साइन टू एक्स का स्क्वायर रूट दे रखा है। तो यहां पर बेसिकली हम क्या करने वाले हैं, सबसे पहले इस वन पे फोकस करना। वन को we are going to write sine square x plus cos square x, class tenth का फॉर्मूला, ठीक है। और साइन टू एक्स की जगह हम लिखेंगे two sine x into cos x, और इस पूरे का अंडर रूट है, ध्यान रखना। स्क्वायर रूट के अंदर ही sine square x plus cos square x minus two sine x cos x ऐसा मिल रहा है। अब इसे क्या हम sine x minus cos x लिख सकते हैं, स्क्वायर रूट के अंदर ही क्या ऐसे हम लिख सकते हैं। A minus b whole square का फॉर्मूला बन गया, a square plus b square minus two a b. समझ आया? ठीक है। अब ध्यान से सुनना, अगर आप यहां पर यह सोचें कि ये रहा स्क्वायर और ये रहा स्क्वायर रूट यानी अंडर रूट है, तो आपका आंसर आ जाएगा sine x minus cos x. अगर आप ये लिखेंगे तो फिर आपका ऑप्शन सी आपको सही लगेगा और ये गलत है। गलत क्यों है? इंटरवल को देखिए, अगर आप इस इंटरवल को इग्नोर करके यहां पर आंसर ये लिखेंगे तो ये गलत होगा। तो यहां पर कंसेप्ट क्या काम करेगा, ध्यान से सुनना बच्चों। Under root of x square है तो इसका आंसर आता है मॉडुलस एक्स, और मॉड एक्स को हम कैसे रिडिफाइन करते हैं बच्चों, मॉडुलस फंक्शन की बात हो रही है। मॉड एक्स को हम एक्स लिखते हैं, अगर x positive हो। मॉड x को हम माइनस एक्स लिखते हैं अगर x negative हो, यानी मॉड के अंदर क्या है तो x, तो मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी अगर पॉजिटिव होगी तो सेम चीज लिखी जाएगी। मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी जो यहां पर आपको दिख रहा होगा x है, तो मॉड के अंदर वाली क्वांटिटी अगर नेगेटिव होगी तो माइनस एक्स लिखा जाएगा। समझ गए? ठीक है। तो यहां पर अंडर रूट दिख रहा है और फंक्शन का स्क्वायर दिख रहा है। कंपेयर करिए sin x minus cos x को यहां पर जो x दे रखा था उसके साथ। समझ गए? तो आपको लिखना पड़ेगा sin x minus cos x का मॉडुलस। अब जब मॉड को हटाएंगे तो उसके बाद आंसर दो तरीके से आपके पास आने की पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। या तो आंसर आपको मिलेगा sin x minus cos x, इसका आंसर, लेकिन ये एक्सप्रेशन इसके इक्वल कब बनेगा? जब मॉड के अंदर जो भी दे रखा है वो पॉजिटिव हो। अच्छा, दूसरा आंसर क्या हो सकता है बच्चों? Minus of sine x minus cos x. मैंने कहा था कि इस फंक्शन को कंपेयर करना है यहां पर जो x दे रखा है उसके साथ, तो मॉड के अंदर जो भी है उसको हमने यहां पर x माना हुआ है, और अगर वो नेगेटिव होगा तो उसके आगे माइनस लगेगा। ठीक है, यहां मॉड के अंदर क्या है, तो अगर ये चीज नेगेटिव हुई यानी sin x minus cos x negative हुआ तो मॉड को हटा के बाहर एक नेगेटिव लगाएंगे। तो हमारे पास दो पॉसिबिलिटीज हैं आंसर लाने की, या तो ये आंसर आएगा या फिर ये आंसर आएगा। अब इसके बारे में श्योरिटी हमें ये इंटरवल देगा कि कौन से वाला आंसर आने वाला है, इनमें से अगर कोई एक आंसर ठीक होगा तो ठीक है, अगर दोनों ठीक होंगे तो भी यही बताएगा। अब ये कैसे बताएगा इंटरवल, ध्यान से समझना बेटा। इंटरवल क्या दे रखा है, x इस इंटरवल में है। अब इस इंटरवल में से कोई भी एंगल अगर आप लेंगे तो sin x की वैल्यू बड़ी होगी या cos x की वैल्यू बड़ी होगी। इस इंटरवल में 0 से 45 डिग्री, मैं डिग्री में बोल रहा हूं ताकि आपको समझने में आसानी हो। इस इंटरवल में से अगर एंगल x की जगह यहां पर हम वैल्यू पुट करेंगे तो sin x बड़ा होगा या cos x बड़ा होगा। जैसे आप 30 डिग्री को पुट करके देख लो, x की जगह पाई बाई सिक्स पुट करके देख लो, इसी इंटरवल का एंगल है, तो sin x बड़ा होगा या cos x बड़ा होगा। sin pi by six one by two होता है, cos pi by six root three by two होता है, मतलब ये बड़ा होगा। What I mean to say कि इस इंटरवल में sin x छोटा होगा और cos x बड़ा होगा। ठीक है, sin x छोटा होगा और cos x बड़ा होगा। ये स्मॉल नंबर है और ये बिग नंबर है। ठीक है बेटा, ओके। अब छोटे नंबर में से बड़े नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर क्या आता है, पॉजिटिव कि नेगेटिव? छोटे नंबर में से बड़े नंबर को सब्ट्रैक्ट करते हैं तो आंसर नेगेटिव आता है। अब यहां पर आइए, sin x minus cos x, sin x small है, cos x big है, मतलब बड़ा है। छोटा नंबर माइनस बड़ा नंबर मतलब नेगेटिव। मॉडुलस के अंदर अगर नेगेटिव आएगा तो मॉड के साइन को हटाकर बाहर एक नेगेटिव लगा देते हैं।
अब अगर इसे आप सिंप्लीफाई करेंगे, माइनस को अंदर भेजिए, तो फाइनली आपको मिलेगा cos x minus sin x। तो ये आंसर आने वाला है इस एक्सप्रेशन का अगर x इस इंटरवल में होगा। सारी रीजनिंग मैंने आपको समझाई है, ध्यान से समझना। अगर लेक्चर दोबारा देखना चाहो तो फिर से देख लो। फिलहाल यहां पर कौन से वाला ऑप्शन ठीक हो गया? Option A is correct for question number eight. ठीक है, काफी प्यारा क्वेश्चन है और ये जो कंसेप्ट है इलेवेंथ क्लास के लिए भी रेलेवेंट है और ट्वेल्थ के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। So now we have question number nine. आपको इसकी वैल्यू बतानी है secant of secant of minus चौदह सौ पिचासी डिग्री। तो बेसिकली यहां पर जो एंगल है ना, यहां पर जो एंगल है इसे हम लोग कैसे लिखेंगे, minus eight into one eighty, तो ये बनेगा आपका minus one four four zero minus forty five degree. ठीक है, तो ये बन जाएगा सीकेंट फोर्टी फाइव। अब जरा एक बार क्वाड्रेंट चेक कर लेते हैं। माइनस एट पाई यानी क्लॉकवाइज चलना होगा और यहां पर आओगे आप, फिर माइनस फोर्टी फाइव यानी आगे चलना पड़ेगा, मतलब क्लॉकवाइज डायरेक्शन में हमें मूवमेंट लेना पड़ेगा। तो ये आपका फोर्थ क्वाड्रेंट है जिसमें सीकेंट की वैल्यू पॉजिटिव होती है और सीकेंट 45 का मतलब हुआ अंडर रूट टू। ऑप्शन सी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का ऑप्शन सी सही हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या बोला हुआ है बच्चों, आपको इस एक्सप्रेशन का वैल्यू निकालना है। कैसे करेंगे, कंसेप्ट सुनना बच्चों, फॉर्मूला बता रहा हूं। टू साइन स्क्वायर ए क्या होता है, वन माइनस कॉस टू ए। ठीक है, इस फॉर्मूले को यहां पर यूज करेंगे। So two sine square x, इसे हम लिखेंगे one minus cos two x, फिर इसे हम लिखेंगे इस वाले को वन माइनस कॉस एंगल का डबल यानी टू एक्स प्लस एक सौ बीस डिग्री आ जाएगा। फिर इसकी बात वन माइनस कॉस एंगल का डबल। ठीक है, ये रहा वन, ये रहा वन और ये रहा वन, इन तीनों को साइड करो, मतलब one plus one plus one यानी थ्री हो गया, इसको साइड करो, माइनस कॉस टू एक्स। ठीक है, इस कॉस वाले में से और इस कॉस वाले में से नेगेटिव कॉमन लो, अंदर मिलेगा कॉस टू एक्स प्लस एक सौ बीस plus cos two x minus एक सौ बीस। अब यहां पर cos C plus cos D वाला फॉर्मूला लगाएंगे। So it is going to give us twice cos c plus d upon two. दोनों एंगल को ऐड करके 2 से डिवाइड करना है। जैसे ही ऐड करोगे तो 4x आएगा, 2 से डिवाइड करोगे तो 2x हो जाएगा, into cos c minus d upon two. तो इस एंगल में से इसको माइनस करेंगे, 2x कटेगा और ट्वाइस ऑफ 120 बनेगा और नीचे 2 होगा, तो मतलब फाइनली ऐसे मिलेगा। ठीक है, कॉस 120 डिग्री की वैल्यू क्या होती है? कॉस 120 डिग्री की वैल्यू मैं यहां पर साइड में निकाल के दिखा देता हूं आपको। इसे आप निकाल सकते हैं ऐसे, कॉस पाई माइनस थीटा यानी माइनस का कॉस थीटा, पाई मतलब 180 डिग्री, समझ गए। सेकंड क्वाड्रेंट है जहां पर कॉस की वैल्यू नेगेटिव आएगी और कॉस 60 होता है हाफ, यानी कॉस 120 की वैल्यू हो गई माइनस हाफ। यहां पर हम पुट करने वाले हैं कॉस 120 की जगह पे, तो 3 minus cos 2x minus two, bracket खोल रहा हूं, इंटू कॉस 2x और इसकी जगह पे माइनस वन बाई टू, इसकी जगह पे हमने अभी निकाला है, ये माइनस इसे प्लस करेगा, 2 से 2 को काटेगा, तो you will have 3 minus cos 2x plus cos 2x, तो फाइनली आपको मिलेगा 3। यही आपका आंसर होने वाला है। ऑप्शंस चेक करिए, ऑप्शन थर्ड यानी सी ऑप्शन ठीक हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 10 के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 11। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 11। इसमें क्या दे रखा है बच्चों, कॉस एक्स की वैल्यू दे रखी है minus one by four, x is in the third quadrant, cos x by two निकालना है। तो यहां पर फॉर्मूला क्या लगेगा, कॉस स्क्वायर ए को हम लिख सकते हैं 1 plus cos two A upon two, ये फॉर्मूला यहां पर लगेगा। ठीक है, अगर ए की जगह एक्स बाई टू करोगे तो इसे फॉर्मूले के हिसाब से आपको क्या मिलेगा, cos square x by two, a की जगह पे एक्स बाई टू करना है तो ये बन जाएगा 1 plus cos x upon two. अब कॉस एक्स की वैल्यू ये रही माइनस वन बाई फोर। ठीक है, इसमें सिंप्लीफाई करोगे आपको मिलेगा थ्री अपॉन एट, ऊपर आएगा थ्री अपॉन फोर और नीचे टू पहले से ही है। ये cos square x by two की वैल्यू है बच्चों। तो यहां से कॉस एक्स बाई टू क्या आएगा, ये आएगा plus minus three over eight, ये पूरा स्क्वायर रूट में। अब पॉजिटिव लेना है कि नेगेटिव लेना है या दोनों लेना है, इसका डिसीजन इसके पास है, क्वाड्रेंट के पास। एंगल एक्स के ऊपर आपका इंटरवल दे रखा है, क्वाड्रेंट बता रखा है, एक्स बाई टू का क्वाड्रेंट हम पता करेंगे कैसे, ध्यान से देखिए। अगर x इस इंटरवल में है तो इसका मतलब हम ऐसे कह सकते हैं, ठीक है ना, कि x पाई से बड़ा है, थ्री पाई बाई टू से छोटा है। हमें x by two के बारे में बात करनी है, तो इसे पूरे इंटरवल में टू से डिवाइड कर दो, तो x by two का इंटरवल ये बन गया। That means x by two वाला जो एंगल है ना, ये पाई बाई टू से बड़ा होगा, थ्री पाई बाई फोर से छोटा होगा, यानी सेकंड क्वाड्रेंट की बात हो रही है बच्चों। सेकंड क्वाड्रेंट में कॉस नेगेटिव होता है, तो कॉस x by two का आंसर ये आया। रीजन क्या है कि x by two belongs to second quadrant. तो यहां पर कौन सा ऑप्शन ठीक है? ऑप्शन डी को देखिए, option D is correct for question number eleventh. ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ देखते हैं बच्चों। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ में क्या बोला हुआ है, कॉस 2400 डिग्री की वैल्यू निकालनी है। कॉस 2400 डिग्री, तेरह इंटू एक सौ अस्सी क्या आता है, जीरो, अठारह तिया चौवन, कैरी पांच, अठारह एकम अठारह और पांच तेईस, तेईस सौ चालीस डिग्री, ठीक है, plus sixty degree. Got it. चौबीस सौ डिग्री वाले एंगल को हमने ऐसे ब्रेक कर लिया, तेरह इंटू एक सौ अस्सी डिग्री प्लस सिक्सटी डिग्री। तो अब यहां से प्लस या माइनस के बारे में बात करनी पड़ेगी क्वाड्रेंट के अकॉर्डिंग। तो ये है thirteen pi plus theta. Thirteen pi मतलब पाई का ऑड इंटीग्रल मल्टीपल, तो बेसिकली ऑड इंटीग्रल मल्टीपल तो यहीं पर मिलेगा, और ये एंगल पॉजिटिव है यानी एंटी क्लॉकवाइज चलना पड़ेगा। ठीक है, तो यहां पर थर्टीन पाई आ जाएगा आपका प्लस सिक्सटी, यानी नेक्स्ट क्वाड्रेंट यानी थर्ड क्वाड्रेंट में आप जाके गिरोगे तो कॉस थर्ड क्वाड्रेंट में नेगेटिव होता है, माइनस कॉस सिक्सटी यानी minus one by two, minus one by two आपके तीसरे ऑप्शन में है, option C is correct for question number twelve. यहां पर मैं पाई के ऑड इंटीग्रल मल्टीपल के बारे में क्या बात कर रहा था, ध्यान से सुनना बच्चों। जब आप क्वाड्रेंट में यहां से मूवमेंट स्टार्ट करेंगे तो zero pi, one pi, two pi, three pi, four pi, five pi, six pi, समझ रहे हो? मतलब इस हैंड पे हमेशा पाई के इवन इंटीग्रल मल्टीपल आएंगे राइट हैंड में, और इधर पाई के ऑड इंटीग्रल मल्टीपल्स वाले एंगल आएंगे। इस वाले बॉर्डर पे बात कर रहा हूं मैं, यहां पर और यहां पर, यहां इवन वाले राइट हैंड में और ऑड वाले लेफ्ट हैंड पे आते हैं। तो इसके हिसाब से आपको बार बार ऐसे राउंड लेकर पता करने की जरूरत नहीं पड़ेगी अगर आप इस चीज को ध्यान में रखोगे तो। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टीन की तरफ चलते हैं बच्चों।
Now we have question number thirteen. इसमें क्या बोल रखा है, if tan two x is equal to this, तो आपको m plus N की वैल्यू बतानी है। सिंपल सा क्वेश्चन है, कैसे करना होगा बेटा, यहां पर tan 2a का एक फॉर्मूला होता है, तो यहां tan 2x है तो मैं tan 2x का ही लिखूंगा। सो tan 2x का फॉर्मूला देखो ऐसे बनेगा, ठीक है, यहां तक ठीक है। अब जरा डिनोमिनेटर को मैं किस तरीके से रीराइट कर रहा हूं ध्यान से देखना। One plus minus one into tan square x. अब इसे इसके साथ कंपेयर करिए तो आपको पता चल जाएगा कि m की वैल्यू क्या है, m is one. ये देखो यहां वन है और यहां पर m है, यहां n दिख रहा होगा और यहां देखो क्या है, तो n की वैल्यू आ जाएगी माइनस वन, m और n की वैल्यू तुम्हारे सामने है, तो वन प्लस माइनस वन यानी m plus N निकालना था, तो ये जीरो आएगा। ऑप्शन डी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर थर्टींथ का ऑप्शन डी करेक्ट है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखते हैं, क्या पूछा हुआ है, रेडियन इक्विवेलेंट ऑफ 315 डिग्री। 315 डिग्री का रेडियन इक्विवेलेंट क्या है, या तो इसको रेडियन इक्विवेलेंट में कन्वर्ट करो, मतलब 315 डिग्री है ना, तो इसको पाई अपॉन 180 से मल्टीप्लाई करो और इसे सिंप्लीफाई कर लो, आपका रेडियन का एंगल आ जाएगा जो भी आएगा। मैं कैसे करूंगा, मुझे पता है कि पाई अपॉन फोर क्या होता है, तो 45 डिग्री। अब पाई अपॉन फोर की बात मैंने क्यों की, क्योंकि सारे ऑप्शंस में पाई अपॉन फोर आपको दिख रहा होगा, बस पाई अपॉन फोर के साथ में थ्री, सेवन, फाइव और नाइन ये मल्टीप्लाई है अलग अलग ऑप्शंस में। तो यहां पर है थ्री पाई बाई फोर पहले ऑप्शन में, तो थ्री पाई बाई फोर यानी फोर्टी फाइव को थ्री से मल्टीप्लाई करोगे एक सौ पैंतीस डिग्री आएगा। ऑप्शन ए सही नहीं हो सकता, ठीक है। ऑप्शन बी की बात है, यहां है सेवन पाई बाई फोर, तो सेवन को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करके देखें, तो सेवन को फोर्टी फाइव से मल्टीप्लाई करते हैं, सात पंजे पैंतीस, कैरी तीन, सात चौक अट्ठाईस और तीन इकतीस, यानी तीन सौ पंद्रह डिग्री, ये ठीक है। Option B is absolutely correct, ठीक है बेटा। ऑप्शन सी और डी को मैं क्यों चेक करूं जब मुझे करेक्ट ऑप्शन का पता चल चुका है। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन यानी क्वेश्चन फिफ्टीन की तरफ। So now we have question number fifteen. इसमें क्या है बच्चों, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है टेंजेंट ऑफ माइनस तीन सौ चौदह पाई अपॉन थ्री। तो मैं क्या करूंगा इसमें ध्यान से देखना, माइनस एक सौ पांच pi plus pi upon three, एक बार एलसीएम लेकर देखें तो पाई तीन पंजे पंद्रह, तीन एकम तीन माइनस तीन सौ पंद्रह पाई प्लस पाई अपॉन थ्री। हाँ तो ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, हमने सही लिखा है। अब यहां से हमें प्लस माइनस का भी पता करना पड़ेगा, तो ये बन गया tangent of n pi plus theta, तो आंसर तो थीटा ही रहेगा यहाँ पर, टेन फंक्शन के एंगल में टेन थीटा ही दिखेगा, बट प्लस या माइनस के लिए हमें जाना पड़ेगा क्वाड्रेंट के पास। अब इसके बाद प्लस या माइनस के बारे में पता करेंगे, for that we will have to make the quadrants. तो यहां पर माइनस एक सौ पांच पाई दे रखा है, मतलब पाई के साथ में ऑड इंटीजर मल्टीप्लाई है। अब ये बात मैं अभी कुछ देर पहले किसी क्वेश्चन में आपको सिखा कर आया हूं कि यहां पर ये जो क्वाड्रेंट है इसमें लेफ्ट हैंड में पाई के ऑड इंटीग्रल मल्टीपल आते हैं और राइट हैंड में पाई के इवन इंटीग्रल मल्टीपल आते हैं। अगर आप ये चीज ना सीखो तो यहां पर माइनस एक सौ पांच पाई दे रखा है, आपको राउंड लेकर सारा काम करना पड़ेगा। कितनी बार राउंड लोगे देख लो, पता चल जाएगा आपको। माइनस एक सौ पांच पाई दे रखा है। अच्छा एंगल नेगेटिव है मतलब क्लॉकवाइज चलना पड़ेगा, तो क्लॉकवाइज चलोगे तो यहां पर आपको माइनस एक सौ पांच पाई मिल जाएगा। लेफ्ट हैंड में क्यों मिलेगा? क्योंकि 105 ऑड इंटीजर है, समझ गए। अब प्लस पाई बाई थ्री दे रखा है, that means आप बैक साइड में आएंगे, यानी थर्ड क्वाड्रेंट जिसमें टेन फंक्शन पॉजिटिव, यानी प्लस का टेन पाई बाई थ्री बनेगा। टेन पाई बाई थ्री यानी टेन सिक्सटी यानी root three. Option D check करिए, क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ का ऑप्शन डी सही हो गया। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन 16 में क्या है बच्चों, the radius of a circle whose arc of length 15 pi centimeter makes an angle of 135 degree at the center is. तो बेसिकली आपको आर्क लेंथ दे रखा है और एंगल भी दे रखा है 135 डिग्री, जिसे हम रेडियन में कन्वर्ट करेंगे तो ये बनेगा 3 पाई बाई फोर। ठीक है, और फॉर्मूला क्या लगेगा, theta equals L upon R. इस फॉर्मूले की हेल्प से आपको यहां पर रेडियस निकालना है, so that will be r is equal to L upon theta. L क्या है 15 पाई, थीटा क्या है तो 3 पाई अपॉन फोर, तो 4 ऊपर चला जाएगा। यहां पर सिंप्लीफिकेशन करिए आप लोग, तो ये बनेगा 5 इंटू फोर यानी 20 सेंटीमीटर। पाई से पाई कट गया, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, फाइव इंटू फोर यानी 20 सेंटीमीटर। ऑप्शन डी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर 16 का ऑप्शन डी सही हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी क्वेश्चन नंबर 17। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर 17। इसमें हमें इस एक्सप्रेशन की वैल्यू निकालनी है। तो इसके लिए सबसे पहले हम इसे सिंप्लीफाई करेंगे, sine of minus seventy one pi upon four. ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे ध्यान से देखिए, साइन माइनस सेवेंटी वन पाई अपॉन फोर है तो इसे हम लिखेंगे माइनस अठारह pi plus pi upon four. एक बार आप इसमें एलसीएम लेके देख लो, सब कुछ ठीक है। ओके, अब यहां से हमें आंसर तो मिलेगा साइन पाई बाई फोर की फॉर्म में, लेकिन पॉजिटिव या नेगेटिव। अब ये भी डिस्कस कर लेता हूं, हालांकि ये पॉजिटिव आए चाहे नेगेटिव आए, इसका हमारे क्वेश्चन के फाइनल आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, because यहां पर स्क्वायरिंग हो रखी है, ठीक है ना। लेकिन मैं इसको डिस्कस करूंगा आपके लिए। तो यहां पर हमने क्वाड्रेंट बना दिया, माइनस एटीन पाई यानी पाई के साथ में इवन इंटीजर मल्टीप्लाई है, तो क्वाड्रेंट में जब हम राउंड्स लेंगे तो हमें इस तरफ मिलेगा माइनस एटीन पाई, क्योंकि पाई के साथ में इवन इंटीजर है, तो ये राइट हैंड में आएगा, समझ गए। प्लस पाई बाई फोर हो रहा है इसके बाद, that means आपको बैक साइड में जाना पड़ेगा, तो ये फर्स्ट क्वाड्रेंट का केस बनेगा, बात समझे। और फर्स्ट क्वाड्रेंट में सारे फंक्शन बेसिकली पॉजिटिव होते हैं, तो ये प्लस का साइन पाई बाई फोर आएगा, यानी प्लस का one by root two. Clear है। अब यहां पर आ जाओ, under root two into one by root two का स्क्वायर, ठीक है। तो ये आपको देगा root two into one by two, that means ये बनेगा आपका one by root two. One by root two का मतलब ऑप्शन बी को आप चेक कर सकते हैं, option B will be correct for question number 17। जैसा कि मैं आपको बता रहा था कि अगर ये नेगेटिव भी आ जाएगा तब भी यहां पर स्क्वायरिंग होने वाली है, तो मतलब यहां तो वन बाई टू ही आता, तो फाइनल आंसर यही रहता, ठीक है। अगला क्वेश्चन भी यहीं पर देख लेते हैं। आपको दे रखा है let y is equal to modulus of sine x, अगर x रियल नंबर है तो आपको बताना है y के लिए क्या इंटरवल बनने वाला है। बेसिकली यहां पर फंक्शन y का आपको रेंज लिखना है। अब देखो हमें यह तो पता है for all x belonging to real number sine x का जो आंसर है, यानी साइन x का रेंज इस इंटरवल में चलता है माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल। अब इसमें हमें मॉडुलस लगाना है। यहां पर जैसे ही हम मॉडुलस अप्लाई करेंगे, मॉडुलस ऑफ साइन x, तो आपको ये इंटरवल ऐसा दिखेगा। अब ये मिडिल में क्या है, यही आपका फंक्शन y है, मतलब आप इसे रीराइट करके ऐसे लिख सकते हो, समझ गए। यानी y के लिए इंटरवल क्या बन गया, ऑप्शन डी वाला चेक कर लो, ऑप्शन डी सही है, ठीक है बेटा। आप इसे ऐसे भी लिख सकते हो, y belonging to close interval 0 से 1। बेसिकली इस फंक्शन का रेंज ये आएगा, ठीक है, यही पूछा हुआ है इस क्वेश्चन में। आगे बढ़ेंगे, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं, क्वेश्चन नंबर 19।
तो क्वेश्चन नंबर 19 में basically function f of x दे रखा है कोटेंजेंट एक्स, आपको x belonging to which interval ये बताना है। मतलब यहां पर इस फंक्शन का डोमेन पूछा हुआ है। डोमेन क्या होता है कोटेंजेंट एक्स का? All real number excluding n pi, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 19 के लिए। ठीक है, देखो मैं समझाता हूं यहां पर होता क्या है। कोटेंजेंट एक्स को हम लिख सकते हैं cos x upon sin x, यही होता है ना कोटेंजेंट एक्स। अब इसमें डिनोमिनेटर में क्या है? डिनोमिनेटर में है sin x। अब डिनोमिनेटर में जो sin x दे रखा है ना, ये जीरो हो नहीं सकता। तो अगर मैं आपसे कहूं कि sin x zero कब होता है, sin x zero होगा तो ये तभी होगा जब x n पाई हो, n मतलब इंटीजर। ठीक है, तो इस कंडीशन में sin x zero होगा। हमें sin x को जीरो नहीं करना है अगर कोटेंजेंट फंक्शन को डिफाइन होना है तो। तो फिर x इस टाइप का एंगल नहीं होना चाहिए। तो यही तो ऑप्शन बी में लिखा हुआ है, all real numbers excluding n pi, बस n पाई को छोड़ दो, यानी यहां पर ये आपका आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी क्वेश्चन नंबर 19 के लिए। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर 20 को देखते हैं। क्वेश्चन 20 में बेसिकली आपसे पूछा हुआ है maximum value of this function. Function है 12 sin x minus five cos x। अब इसके लिए आपको कंसेप्ट सीखना पड़ेगा। कंसेप्ट क्या है अभी बताता हूं, वेट करिए, ध्यान से सुनना बच्चों। अगर कोई भी एक्सप्रेशन इस फॉर्म में है, अगर कोई भी एक्सप्रेशन इस फॉर्म में है तो इसका रेंज क्या होगा? इसका रेंज क्या होगा? इसका रेंज होता है minus r comma r in the close interval. अब ये आर क्या है, ध्यान से समझना, आर क्या है? साइन एक्स और कॉस एक्स के कोफिशिएंट क्या है बच्चों? तो ए एंड बी। तो इनके कोफिशिएंट्स का स्क्वायर करके इनको ऐड करो और इसका स्क्वायर रूट ले लेंगे। तो आर ऐसे निकलेगा, माइनस are से आर, ये जो क्लोज इंटरवल बनेगा ये रेंज होगा इस टाइप के एक्सप्रेशन का। तो इस टाइप का अगर कोई फंक्शन है तो इसका रेंज ऐसा होगा। तो फिर इस टाइप के फंक्शन का मैक्सिमम वैल्यू क्या होगा? आर, मिनिमम वैल्यू क्या होगा? तो माइनस are. अपने क्वेश्चन में आ जाओ, यहां पर ए और बी का मतलब कंपेयर करके देख लो, पता चल गया होगा आपको। तो यहां से आर कैसे निकलेगा बच्चों? ए का स्क्वायर यानी 12 का स्क्वायर, बी का स्क्वायर यानी माइनस फाइव का स्क्वायर, और इसका अंडर रूट लेना है। मतलब क्या बनेगा? अंडर रूट में 144 प्लस में 25, ठीक है, मतलब आर की वैल्यू आ जाएगी 13। ओके, यानी इस फंक्शन का अगर मैं रेंज कहूं तो रेंज क्या मिलेगा? रेंज मिलेगा माइनस थर्टीन से थर्टीन, मतलब अगर इस फंक्शन के रेंज के अकॉर्डिंग मैं मैक्स वैल्यू पूछूंगा तो वो तो आर होता है यानी तेरह, और अगर मिनिमम वैल्यू पूछी जाती तो वो आएगा माइनस थर्टीन। हमें यहां पर सिर्फ मैक्सिमम वैल्यू बतानी है। ऑप्शन डी को आप चेक कर सकते हैं, option D is correct for question number twenty. अच्छा कंसेप्ट है, ध्यान से देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन। क्वेश्चन twenty one में क्या है बच्चों, ये जो फंक्शन दे रखा है आपको इसका रेंज बताना है। अब ये जो क्वेश्चन है इसका लिंक पिछले क्वेश्चन से भी है। पहले कंसेप्ट की बात कर लो, ये तो मैं बता चुका हूं कि इसका रेंज क्या आता है। इसका रेंज आता है माइनस आर कॉमा आर, यही आता है रेंज, ठीक है ना। और आर कैसे निकालते हैं, तो ऐसे निकालते हैं, A square plus B square का अंडर रूट ले लेते हैं, ठीक है ना, ये तो हमको पता है। आपके क्वेश्चन में यहां पर कुछ एक्स्ट्रा भी है यानी कांस्टेंट है, तो अगर यहां पर अलग से कोई कांस्टेंट लगा होगा, प्लस सी या माइनस सी कुछ भी हो, तो बेसिकली इस कांस्टेंट को यहां पर आप ऐसे लगा दो, बस ये इस टाइप के फंक्शन का रेंज हो गया। तो इसका maximum value r plus c, minimum value minus r plus c, समझ रहे हो, ठीक है। अपने क्वेश्चन में आइए, आपको यहां पर डायरेक्टली रेंज ही लिखना है, मैक्सिमम या मिनिमम वैल्यू नहीं पूछी गई है। तो यहां पर आर क्या आएगा, आर बनेगा ए का स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर और इसका अंडर रूट ले लेंगे, ये आ जाएगा अंडर रूट में टू, ठीक है बच्चों। तो इस फंक्शन का रेंज क्या बनेगा, माइनस आर प्लस सी, अब सी का मतलब है माइनस रूट टू, ठीक है, comma r plus c, r ये रहा और सी का मतलब है रूट टू। अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे, so we will get minus two root two comma zero. तो ये कौन से ऑप्शन में है, पहले वाले ऑप्शन को आप चेक करिए, क्वेश्चन नंबर इक्कीस का ऑप्शन है सही हो गया है, ठीक है। ध्यान से देखो मैंने इस क्वेश्चन में क्या समझाया है, ये सारे कंसेप्ट जो पिछले क्वेश्चन नंबर बीस में और क्वेश्चन नंबर इक्कीस में था ये ट्वेल्थ में भी आएंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू में क्या है, cosecant minus nineteen pi upon six, cosecant minus nineteen pi upon six, तो इसे हम ऐसे लिखें, एलसीएम लेके देख लो, minus eighteen pi minus pi minus उन्नीस पाई अपॉन सिक्स आ जाएगा, ये बनेगा कॉसिकेंट पाई अपॉन सिक्स।
अब माइनस थ्री पाई का मतलब क्या हुआ? माइनस थ्री पाई का मतलब हमें क्लॉकवाइज चलना होगा, तो ये माइनस टू पाई और ये रहा माइनस थ्री पाई। वैसे पाई के साथ में ऑड इंटीजर है तो इसको यहीं पर आना था लेफ्ट साइड में, ठीक है। Minus three pi minus pi by six, यानी आपको फॉरवर्ड मोशन में चलना है, तो इधर आओगे आप, which is second quadrant, जिसमें कॉसिकेंट पॉजिटिव होता है, ठीक है। कॉसिकेंट पाई बाई सिक्स यानी टू, ऑप्शन सी को आप चेक कर सकते हैं, option C is correct. Question 22 का ऑप्शन सी सही हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 23 की तरफ चलते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 23 में क्या बोला हुआ है, if cos theta plus secant theta is equal to 2, तो आपको इसकी वैल्यू बतानी है। सिंपल सा क्वेश्चन है, दोनों तरफ स्क्वायरिंग कर दो। Cos theta plus secant theta whole square is equal to 2 square, 2 का स्क्वायर तो 4 हो जाएगा। एलएचएस में a plus b whole square, ये फॉर्मूला अप्लाई करेंगे। Cos square theta plus secant square theta plus 2 cos theta into secant theta is equal to 4। आपको जिसकी वैल्यू निकालनी थी वो ये है, यानी cos square plus secant square, ये बनेगा 2 टाइम्स कॉस थीटा और सीकेंट थीटा को 1 अपॉन कॉस थीटा लिख लो, आरएचएस में है 4, ठीक है। तो बस आपका काम हो चुका है। Cos square theta plus secant square theta, देखो यहां पर कॉस थीटा से कॉस थीटा कैंसिल होगा तो ये प्लस का 2 बचेगा, इसको उधर ले जाओगे तो माइनस का 2 हो जाएगा, यानी 4 माइनस 2 which is 2। तो यही आपका आंसर होने वाला है। ऑप्शन सी को आप देख सकते हैं, क्वेश्चन नंबर 23 का ऑप्शन सी सही हो गया है बच्चों, ठीक है, ये भी हो गया है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 24 में आपको जो फंक्शन दे रखा है, आपको इस फंक्शन के लिए इंटरवल पता करना है कि एफ एक्स किस इंटरवल में लाई करेगा, मतलब रेंज पूछा गया है। तो यहां पर cos square x plus one दे रखा है, हमको पता है कि cos x की वैल्यू इस इंटरवल में होती है, मतलब range of cos x for all x belonging to real number, ठीक है। Cos x की वैल्यू माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में है, इसका मतलब cos x की वैल्यू जीरो भी है, पॉजिटिव नंबर भी है और नेगेटिव नंबर भी है। अगर मैं यहां पर स्क्वायरिंग करने लगूं, यानी cos square x की बात हो रही है, तो नेगेटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है, पॉजिटिव नंबर का स्क्वायर भी पॉजिटिव होता है, और जीरो का स्क्वायर तो जीरो ही रह जाएगा। यानी जैसे ही cos square x की बात करोगे तो ये इंटरवल अब ऐसे चलेगा, ठीक है, आपके क्वेश्चन में फंक्शन का मतलब था cos square x plus one, यानी इस पूरे इनइक्वालिटी में प्लस वन करना है, तो जीरो प्लस वन यानी वन रह जाएगा, cos square x plus one और यहां पर वन प्लस वन यानी इसको डायरेक्टली टू भी लिख सकते थे आप लोग। तो ये मिडिल में आपका एफ एक्स आ गया, आर एच एस में टू हो गया, एल एच एस में तो वन हम पहले ही लिख चुके थे। तो ये वाला ऑप्शन कहां पर दिख रहा है एक बार आप देखिए, ऑप्शन डी में दिस इज रिटन, यानी ऑप्शन डी सही हो जाएगा इस क्वेश्चन के लिए। ठीक है, ध्यान से देखो मैंने क्या समझाया है। आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 25 की तरफ चलते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर 25 में क्या बोला हुआ है, if tan theta is half, tan theta half दे रखा है, tan phi one by three दे रखा है, tan theta plus phi की वैल्यू पूछी गई है, tan ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाइए, tan A plus tan B upon one minus tan A tan B, यही होता है ना। ए और बी का मतलब यहां पर थीटा एंड फाई है। ठीक है बच्चों, अब जरा इनकी वैल्यू पुट कर लेते हैं। टेन थीटा है हाफ और ये है one by three upon one minus one by two into one by three. LCM लेंगे, ऊपर आएगा फाइव अपॉन सिक्स, नीचे बनेगा वन माइनस वन बाई सिक्स, तो ये है फाइव बाई सिक्स, नीचे भी एलसीएम लोगे तो फाइव बाई सिक्स ही आएगा। ये पूरा सिंप्लीफाई होके आपको वन देगा। आपको इसी की वैल्यू निकालनी है, मतलब इसका आंसर आ गया वन, यानी ऑप्शन बी सही हो गया। ये ध्यान रखना कि यहां पर एंगल थीटा प्लस फाइव इसकी वैल्यू नहीं पूछी है, अगर एंगल की वैल्यू पूछ रखी होती तो कौन सा ऑप्शन ठीक होता, मुझे कमेंट करके बताना। फिलहाल तो ऑप्शन बी यहां पर ठीक हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 26 की तरफ। क्वेश्चन 26 में क्या बोला हुआ है, which of the following is incorrect, कौन से वाला इसमें गलत है। Sine theta minus one by five, चलो ये तो पॉसिबल है क्योंकि साइन थीटा का जो आउटपुट यानी रेंज होता है माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में होता है, तो ये तो ठीक है। कॉस थीटा का भी सेम कहानी, यानी कॉस थीटा का भी जो आउटपुट यानी रेंज है माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल में होता है, तो ये भी ठीक है। सीकेंट थीटा भी टू हो सकता है। कोसिकेंट थीटा माइनस हाफ दे रखा है, ध्यान से सुनना बच्चों, कोसिकेंट एक्स इस फंक्शन का रेंज क्या होता है, नंबर लाइन पे बता रहा हूं। कॉसिकेंट फंक्शन का रेंज या तो वन होगा या वन से बड़ा, माइनस वन होगा या माइनस वन से छोटा। समझ गए? इसको इंटरवल के फॉर्म में कैसे लिखोगे? आप लिख सकते हो कि माइनस इन्फिनिटी कॉमा इन्फिनिटी, पूरा real number excluding minus one to one.
यानी इस इंटरवल के नंबर नहीं होते हैं इसके आउटपुट में, समझ गए? ठीक है, तो अब ये जो माइनस हाफ दे रखा है वो तो इसी इंटरवल में आएगा, तो कोसिकेंट का जो आउटपुट है इस इंटरवल में तो होगा नहीं, तो कहने का मतलब कौन सा इनकरेक्ट है, ऑप्शन डी वाला इनकरेक्ट है। यहां पर ऑप्शन डी को मार्क करेंगे। जो ये बात मैं रेंज के बारे में बता रहा हूं कोसिकेंट फंक्शन के लिए, सेम कहानी होती है सीकेंट फंक्शन के लिए भी, यानी सीकेंट फंक्शन का रेंज भी यही रहता है। इसे और कैसे लिख सकते हो, इसे ऐसे भी लिख सकते हो, और कैसे लिख सकते हो, इसे ऐसे भी लिख सकते हो, माइनस इन्फिनिटी से minus one, close bracket union one से इन्फिनिटी, किसी भी तरीके से लिख लो, सीकेंट एक्स का रेंज या कोसिकेंट एक्स का रेंज ऐसे होता है। ठीक है, आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, यानी क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 में आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। तो क्या करने वाला हूं यहां पर मैं, ध्यान से सुनना। कोटेंजेंट थीटा को कॉस अपॉन साइन लिख सकते हैं, लिख दिया। टेन थीटा को साइन अपॉन कॉस लिख सकते हैं, तो लिख दिया। ठीक है, अगर आप ये सोच रहे हैं कि मैं इस तरीके से क्यों कर रहा हूं, क्योंकि इसको तो ऐसे भी कर सकते हैं ना कि cotangent 45 plus 30 minus tangent 45 plus 30, तो इसमें टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला, इसमें कोटेंजेंट ए प्लस बी का फॉर्मूला, और फिर उसके बाद इसको हम कैलकुलेट कर लेंगे, बट ये काफी लंबा हो जाएगा, इसलिए इसको सीखो। यहां पर जैसे ही आप एलसीएम लेंगे आपको मिलेगा cos square 75 minus sine square 75, नीचे बनेगा साइन 75 इंटू कॉस 75। ठीक है, cos square A minus sine square A क्या होता है बच्चों, कॉस 2a। ठीक है, न्यूमरेटर में यही फॉर्मूला अप्लाई करने जा रहा हूं, ए का मतलब है 75 डिग्री, इसका डबल करेंगे अगर हमें आंसर लिखना है इस फॉर्मूले की हेल्प से, cos twice of the angle, तो 75 डिग्री का डबल यानी 150 डिग्री, नीचे क्या है ये दोनों, तो यहां पर 2 से मल्टीप्लाई करो, यानी 2 साइन 75 इंटू कॉस 75, यहां 2 लगाया तो ऊपर भी 2 ले आओ, समझ गए, 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया है। क्यों किया, क्योंकि नीचे 2 साइन ए कॉस ए, मतलब साइन 2ए का फॉर्मूला बन जाएगा। न्यूमरेटर में है 2 कॉस 150, नीचे हो जाएगा साइन 2ए के फॉर्मूले की हेल्प से एंगल का डबल करोगे यानी साइन 150 हो जाएगा। तो कॉस अपॉन साइन क्या होता है, कोटेंजेंट एंगल 150 है, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है फिलहाल, तो 2 टाइम्स कॉट 180 minus thirty, two cot thirty, negative या पॉजिटिव, तो नेगेटिव, क्योंकि pi minus theta second quadrant में कोटेंजेंट नेगेटिव होता है, ठीक है। तो ये ऐसे आ गया। अब माइनस टू कॉट थर्टी की वैल्यू क्या होती है बेटा, तो रूट थ्री, तो minus two root three, minus two root three यानी ऑप्शन सी को चेक करिए। क्वेश्चन नंबर 27 का ऑप्शन सी सही हो गया है। इस मेथड से अगर नहीं करोगे तो ऐसे कर सकते हो, जो कि काफी लेंदी होने वाला है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 28 की तरफ। So now we have question number 28। इसमें पूछा हुआ है which of the following is correct. Sine 1 degree, और ये साइन 1 लिखा हुआ है, यहां तो डिग्री का सिंबल है लेकिन इस एंगल पे कोई सिंबल नहीं है, मतलब ये जो एंगल है ना ये 1 रेडियन है, ठीक है, 1 रेडियन है जो कि अप्रोक्सीमेटली 57 डिग्री के इक्वल होता है। जब भी फर्स्ट क्वाड्रेंट में एंगल की वैल्यू बढ़ती है, 0 से लेकर 90 डिग्री तक अगर आप जाओगे फर्स्ट क्वाड्रेंट में, तो साइन फंक्शन की वैल्यू भी बढ़ती है। तो 1 डिग्री और ये 1 रेडियन, 1 रेडियन यानी अप्रोक्सीमेटली 57 डिग्री, तो साइन 1 रेडियन की वैल्यू बड़ी होनी चाहिए साइन 1 डिग्री के कंपैरिजन में, तो ये तो ऑप्शन गलत हो गया। और जो मैंने एक्सप्लेन किया उसके अकॉर्डिंग ये भी गलत हो गया, ठीक है, सिर्फ ये वाला सही होगा। समझ गए? याद रखना मैंने क्या बताया कि 1 रेडियन का मतलब अप्रोक्सीमेटली how much degree, और फर्स्ट क्वाड्रेंट में एंगल के बढ़ने के साथ 0 से लेकर 90 डिग्री तक जाओगे एंगल को बढ़ाते हुए, तो साइन फंक्शन की वैल्यू भी बढ़ती है। समझ गए मेरी बात? तो ऑप्शन डी यहां पर ठीक हो जाएगा। ओके, अब इसके बाद क्वेश्चन नंबर 29, जिसका कंसेप्ट आज की क्लास में हम डिस्कस कर चुके हैं ऑलरेडी। आपको इस एक्सप्रेशन का मिनिमम वैल्यू निकालना है, तो यहां पर सबसे पहले हम आर निकालेंगे, a square plus b square, तो 4 plus 9 in the square root यानी अंडर रूट 13। तो बेसिकली इस फंक्शन का अगर हम रेंज लिखें तो ये बनेगा माइनस आर कोमा आर, यानी minus root thirteen comma root thirteen. तो इसका मिनिमम वैल्यू आपसे पूछा गया है, तो ये रहा मिनिमम वैल्यू यानी minus root thirteen, minus root thirteen यानी ऑप्शन सी को चेक करिए। क्वेश्चन नंबर 29 का ऑप्शन सी सही हो गया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। So now we have question number 30। इसमें आपको इसकी वैल्यू बतानी है, sine x plus sine y upon two. Direct formula है basically, sine x plus sine y का मतलब होता है two sine x plus y upon two ऐसे, ठीक है, into cos x minus y upon two, और इसे पूरे के नीचे आपको डिनोमिनेटर में टू लगा के दे रखा है, जैसा कि यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। तो ये डिनोमिनेटर वाला टू इस वाले टू को कैंसिल कर देगा, तो फाइनली हमें मिलेगा sine x plus y upon two into cos x minus y upon two, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर थर्टी के लिए। ध्यान से देखो, सिंपल सा फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन था ये। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर थर्टी वन की तरफ। क्वेश्चन थर्टी वन में क्या है बच्चों, if sine theta is equal to cos theta, तो आपको टेन थीटा की वैल्यू बतानी है। ये जो दे रखा है ना आपको, इसमें दोनों तरफ कॉस थीटा से डिवाइड करिए, तो sine theta upon cos theta is equal to cos theta upon cos theta. Both side हमने कॉस थीटा से डिवाइड कर दिया। एलएचएस में हो गया साइन अपॉन कॉस यानी टेन थीटा, आरएचएस में कॉस अपॉन कॉस यानी वन। इसी की वैल्यू पूछ रखी है, ऑप्शन ए सही हो गया क्वेश्चन थर्टी वन के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को लेते हैं। एक एक्सप्रेशन दे रखा है p is equal to sine पंद्रह डिग्री प्लस कॉस पंद्रह डिग्री, आपको इसकी वैल्यू बतानी है two times p square plus one. तो कैसे करेंगे बच्चों, ध्यान से देखना। टू टाइम्स ये हमने p की वैल्यू पुट कर दी है, तो two times p square plus one. ठीक है, अब जरा इसको हम सिंप्लीफाई कर लेते हैं जो ब्रैकेट में दे रखा है। तो ये बनेगा sine square fifteen plus cos square fifteen plus two sine fifteen into cos fifteen, ये ब्रैकेट वाला हो गया और आगे प्लस वन भी लगा हुआ है। ठीक है, क्लास टेंथ के फॉर्मूले के according sine square theta plus cos square theta ये तो वन हो जाएगा। ठीक है, टू साइन ए कॉस ए यानी साइन टू ए बनेगा। So we are going to have two times bracket में ये वन प्लस ये बनेगा साइन थर्टी डिग्री, एंगल का double, two sine A cos A sine twice of A. ठीक है, और आगे है प्लस वन। तो क्योंकि साइन थर्टी की वैल्यू हाफ होती है तो ये बनेगा two times one plus one by two plus one. ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई कर लेते हैं जरा। तो ये है टू, ब्रैकेट वाला आपको देगा थ्री बाई टू प्लस में वन, तो ये बनेगा three plus one that is four, four यानी ऑप्शन डी को आप चेक करिए। क्वेश्चन नंबर बत्तीस के लिए ऑप्शन डी सही हो गया है। ध्यान से देखो बच्चों।
Now we have question number 33। Question 33 में क्या है बच्चों, आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। टेन थ्री ए का फॉर्मूला यहां पर लगेगा। ए का मतलब 20 डिग्री है, तो बेसिकली हम इसे लिखेंगे tan three times angle. Angle क्या है तो 20 डिग्री, तो ये हो जाएगा टेन सिक्सटी डिग्री। टेन सिक्सटी की वैल्यू होती है रूट थ्री, यानी ऑप्शन सी इस क्वेश्चन के लिए ठीक हो जाएगा। ठीक है, आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर 34 में क्या है। Domain of secant x. Secant x का डोमेन पूछा गया है। सीकेंट एक्स का डोमेन देखो मैं आपको एक्सप्लेन करके बता रहा हूं। सीकेंट एक्स को वन अपॉन कॉस एक्स लिख सकते हैं, ठीक है ना। डिनोमिनेटर में है कॉस एक्स, अब कॉस एक्स जीरो नहीं हो सकता क्योंकि ये डिनोमिनेटर में आ गया। तो अगर मैं आपसे पूछूं कि कॉस एक्स जीरो कब होता है, बता चुका हूं आज की क्लास में। अगर कॉस एक्स जीरो होगा तो एंगल एक्स इस फॉर्म में होगा, इसे क्या बोलते हैं, angle is odd integral multiple of pi by two. समझ गए? तो ऐसा एंगल अगर यहां कॉस को मिलेगा तो कॉस जीरो होगा। हमें डिनोमिनेटर वाले को जीरो करना नहीं है, तभी जाके सीकेंट फंक्शन डिफाइन होगा। तो बस इस टाइप का एंगल हमें नहीं चाहिए। अब ये कहां पर दे रखा है, all real angles excluding odd integral multiple of pi by two, क्योंकि इन पे डिनोमिनेटर वाला कॉस एक्स जीरो हो जाएगा। सीकेंट एक्स को हम वन अपॉन कॉस एक्स लिख सकते हैं, ये आपको पता ही है। यानी यहां पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 34 के लिए। ठीक है, ध्यान से देखो। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 35 की तरफ। So now we have question number 35। यहां पर आपसे रेंज पूछा हुआ है कोसिकेंट एक्स का, डिस्कस कर चुका हूं आज की क्लास में। रेंज ये रहा, ऑप्शन डी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 35 के लिए। ठीक है, क्वेश्चन 36 में क्या है, 1 degree is equal to 1 degree 60 second के इक्वल तो नहीं होता है, 60 मिनट के इक्वल होता है, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 36 के लिए। डायरेक्ट क्वेश्चन है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 37 को देखते हैं। 37 में क्या है, यहां पर बोला हुआ है a wheel of a vehicle makes 360 revolutions in a time period of 1 minute. एक मिनट में इतने रिवॉल्यूशंस होंगे। Through how many radians does it turn in 1.5 seconds? Unitary method का क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना। एक मिनट के समय में, in 1 minute the wheel makes how many revolutions? कितने रिवॉल्यूशंस बने? 360 रिवॉल्यूशंस एक मिनट के समय में। ठीक है, एक मिनट का मतलब 60 सेकेंड्स, इसलिए हम कह सकते हैं कि इन 1 सेकेंड, एक सेकेंड में The wheel makes how many revolutions? तो 60 सेकंड में इतना, 60 सेकंड यानी एक मिनट, तो 60 सेकंड में इतना रिवॉल्यूशंस, तो एक सेकंड में इतने रिवॉल्यूशंस बनेंगे। सिंप्लीफाई करो, 6 रिवॉल्यूशंस, ठीक है। तो 1.5 सेकंड में कितना होगा? Number of revolutions in 1 second is this much, यानी 6 रिवॉल्यूशंस होंगे एक सेकंड में। तो 1.5 सेकंड में कितने होंगे? तो 6 इंटू वन पॉइंट फाइव करो, यानी आपको मिलेगा 9, यानी 9 रिवॉल्यूशंस होने वाले हैं 1.5 सेकंड में। एक पूरा चक्कर लगाने में, यानी एक रिवॉल्यूशन कंप्लीट करने में रेडियंस कवर होते हैं 2 पाई, यानी number of radians in one revolution, एक रिवॉल्यूशन में 2 पाई रेडियंस का एंगल बनता है। अब क्योंकि एक रिवॉल्यूशन में 2 पाई रेडियन का एंगल बनेगा, सो 9 रिवॉल्यूशंस में कितने एंगल बनेंगे? तो यहां पर हम लिख सकते हैं इन 9 रिवॉल्यूशंस 2 पाई इंटू 9 यानी 18 पाई रेडियंस, इतने का एंगल बनेगा बेटा, 18 पाई रेडियंस, यानी ऑप्शन ए सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 37 के लिए। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 38 की तरफ चलते हैं। Now we have question number 38। आपको इसकी वैल्यू बतानी है tan five pi upon twelve. तो इसे हम कैसे करेंगे बेटा? Tan five pi upon twelve, आप इसे लिख सकते हो pi by four plus pi by six. ठीक है, एलसीएम लेके देख लो, फाइव पाई अपॉन ट्वेल्व ही आएगा। इसमें टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला लगाएंगे, so it is tan A, tan A that is tan pi by four plus tan B upon one minus tan A into tan B. Tan pi by four का मतलब हुआ 1, टेन पाई बाई सिक्स यानी वन बाई रूट थ्री, तो ये फाइनली आपको ऐसा मिलेगा। अब इसे हमें सिंप्लीफाई करना है, एलसीएम ले लेते हैं, we are going to have root three plus one upon root three minus one. अब ऐसा किसी ऑप्शन में है root three plus one root three minus one denominator में, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 38 के लिए। ध्यान से देखो बच्चों।
आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 39 की तरफ। So now we have question number 39। यहां पर आपको वैल्यू बतानी है साइन 15 डिग्री माइनस कॉस 15 डिग्री। कैसे करोगे? अब 15 डिग्री के लिए बेसिकली आप ऐसे लिख सकते हो कि साइन 45 माइनस 30, ठीक है, साइन 15 डिग्री ऐसे निकल जाएगा। अच्छा, इसको कैलकुलेट कर लेना साइन ए माइनस बी के फॉर्मूले से। ऐसे ही कॉस 15 को लिखना पड़ेगा, तो उसके लिए आप 45 माइनस 30 यानी कॉस ए माइनस बी का फॉर्मूला लगा लो। वैसे आप ये भी कर सकते हो, मतलब कॉस में या साइन में 15 डिग्री है ना, तो इसे 60 माइनस 45 इस तरीके से भी कर सकते हो, बट ये लेंदी प्रोसेस हो जाएगा। हम कैसे करेंगे ध्यान से देखना। कॉस 15 डिग्री है ना, कॉस 15 डिग्री को आप ऐसे लिखो 90 माइनस 75, 15 डिग्री की बात कर रहा हूं। अब कॉस 90 माइनस थीटा होता है साइन थीटा, समझ गए? यानी आपके इस क्वेश्चन को अब हम लिखेंगे sine 15 degree minus sine 75 degree, got it? वैसे आप साइन 15 डिग्री वाले को भी कॉस में चेंज कर सकते हो, दोनों फंक्शन सेम टाइप के होने चाहिए। बना लिए मैंने। अब sine C minus sine D का फॉर्मूला क्या होता है, 2 times cos C plus D upon two, तो सी प्लस डी करोगे यानी 90 अपॉन टू यानी 45 डिग्री है। 2 cos C plus D by two into sine C minus D upon two, तो 15 माइनस 75 यानी माइनस का 60 अपॉन टू यानी माइनस का 30, ठीक है। अब साइन 30 का मतलब क्या होता है, वन बाई टू, और ये नेगेटिव है तो ये हो जाएगा माइनस टू कॉस 45 की वैल्यू ये रही और ये साइन 30 बनेगा, साइन 30 की वैल्यू ये रही। समझे मैंने क्या क्या किया? Sine minus theta minus sine theta होता है। अब यहां थीटा का मतलब 30 डिग्री है, मतलब ये पूरा आपको माइनस साइन 30 देगा यानी माइनस हाफ देगा, माइनस आगे है हाफ ये रहा, कॉस 45 की वैल्यू पुट कर ली है। इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो minus one upon root two आएगा, minus one upon root two option D में है, एक बार चेक कर लो, ये रहा, ठीक है, यानी क्वेश्चन थर्टी नाइन्थ का ऑप्शन डी सही हो जाएगा। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 40 की तरफ। So now we have question number 40, इसमें सीकेंट एक्स दे रखा है, x is there in the second quadrant, इसलिए सीकेंट की वैल्यू नेगेटिव है। आपको साइन टू एक्स निकालना है। साइन टू एक्स को हम लिख सकते हैं two sine x into cos x, ध्यान से समझना, ठीक है। सीकेंट एक्स की हेल्प से कॉस एक्स मिल जाएगा, मतलब सीकेंट एक्स की वैल्यू का हम रेसिप्रोकल ले लेंगे, ठीक है। कॉस एक्स मिल गया तो साइन एक्स भी मिलेगा। साइन स्क्वायर एक्स क्या होता है, तो one minus cos square x, यानी वन माइनस इसका स्क्वायर कर दोगे तो one forty four upon one sixty nine, so it is twenty five.
अपॉन वन सिक्सटी नाइन। अब यहां से ये साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू आ रखी है, तो साइन एक्स की वैल्यू क्या बनेगी बेटा, प्लस और माइनस फाइव अपॉन थर्टीन। अब प्लस का या माइनस का इसके बारे में क्वाड्रेंट बताएगा एंगल का। तो एंगल का क्वाड्रेंट है सेकंड, जिसमें साइन एक्स की वैल्यू पॉजिटिव होती है, तो हम यहां पर रीजन दे सकते हैं कि x belongs to second quadrant, इसलिए साइन एक्स पॉजिटिव होना चाहिए which is five upon thirteen. अब देखो आपके पास कॉस एक्स है, ये रहा, आपने साइन एक्स अभी निकाला है, यहां पुट कर दो, तो ये रहा टू, साइन एक्स है आपका पांच अपॉन तेरह और कॉस एक्स है माइनस बारह अपॉन तेरह। सो डिनोमिनेटर में वन सिक्सटी नाइन और ये नेगेटिव तो रहेगा, ऊपर बनेगा टू फाइव ज़ा टेन यानी एक सौ बीस। अब माइनस एक सौ बीस upon one sixty nine option A में आप चेक करिए, क्वेश्चन नंबर फोर्टी का ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, आगे चलते हैं क्वेश्चन फोर्टी वन की तरफ। So now we have question number forty one. इसमें थीटा का इंटरवल दे रखा है जीरो से पाई बाई फोर में, तो आपको इसकी वैल्यू निकालनी है। ठीक है, ध्यान से सुनना कैसे करेंगे। सबसे पहले इसको देखेंगे हम। ठीक है, तो इसमें ये बाहर वाला अंडर रूट है टू माइनस, इसमें अगर मैं टू कॉमन ले लूं तो हमें मिलेगा one plus cos four theta ऐसे। ठीक है, वन प्लस कॉस टू ए का फॉर्मूला क्या होता है, two cos square A, angle का हाफ हो जाता है, एंगल पे फोकस करना। ठीक है बेटा, तो ये बन जाएगा आपका बाहर वाला तो under root as it is minus two, ये ब्रैकेट वाला फॉर्मूले से कंपेयर करिए तो ये बनेगा टू कॉस स्क्वायर एंगल का हाफ यानी टू थीटा। ठीक है, इसके बाद यहां पर आते हैं, ये as it is minus two two जा फोर, अंडर रूट है मतलब टू बनेगा, कॉस स्क्वायर टू थीटा का अंडर रूट है तो आपको लिखना है modulus of cos two theta. Concept आज की क्लास में डिस्कस कर चुका हूं किसी और क्वेश्चन में, इसी टाइप का सिनेरियो था वहां पर भी, एक्स के ऊपर इंटरवल दे रखा था, याद आया, अंडर रूट में one minus sine two x. ठीक है, जाके चेक करना। तो यहां पर बिना मॉड के लिखोगे तो हो सकता है तुक्के से आपका आंसर ठीक आ जाए या फिर गलत आ जाए, समझ रहे हो। और अगर तुक्के से नहीं श्योरिटी के साथ सही आंसर की तरफ पहुंचना है तो फिर कंसेप्ट के ऊपर आपको फोकस करना पड़ेगा। अब यहां पर मॉड के साइन को हटाना है, तो बेसिकली टू थीटा किस क्वाड्रेंट में है उसके हिसाब से कॉस का पॉजिटिव वैल्यू आएगा कि नेगेटिव वैल्यू आएगा ये पता चलेगा। फिर हमें यह पता चलेगा कि मॉडुलस के अंदर पॉजिटिव है या नेगेटिव है। मॉड के अंदर अगर पॉजिटिव है तो मॉड को हटा देंगे, चुपचाप से कॉस टू थीटा लिख देंगे। मॉड के अंदर अगर नेगेटिव है तो मॉड को हटा के बाहर एक माइनस लगा देंगे। समझ आया? ठीक है, दोबारा सुन लेना, वीडियो को रिप्ले कर लो। यहां पर थीटा का इंटरवल तो पता है, तो टू थीटा का इंटरवल निकालने के लिए टू से मल्टीप्लाई कर दो, यानी टू थीटा वाला एंगल फर्स्ट क्वाड्रेंट में है जिसमें कॉस टू थीटा पॉजिटिव होगा।
अब मॉड के अंदर अगर पॉजिटिव है तो मॉड को हम चुपचाप से हटा देते हैं, समझ गए? मैंने कहा था ना कि तुक्के से सही आंसर भी आ सकता है, लेकिन अगर यहां पर इंटरवल का खेल डिफरेंट होता, मतलब अगर इंटरवल पाई बाई फोर से पाई बाई टू होता, तो उस केस में फिर ये क्या होता, सोच के देखना। चलिए, तो फिलहाल हमको पता है कि मॉडुलस के अंदर पॉजिटिव है तो मॉड को हम आराम से हटा सकते हैं, सिर्फ कॉस टू थीटा बचेगा। अब यहां पर फिर से आप टू कॉमन ले लो तो आपको अब ऐसा दिखेगा one minus cos two A का फॉर्मूला, ठीक है। तो ये हो जाएगा two times sine square theta, angle का हाफ हो जाता है यहां पर भी, इसी का दूसरा भाई बंधु one minus cos two A क्या हुआ, टू साइन स्क्वायर ए, ठीक है। अब टू टू जा फोर, अंडर रूट है तो मतलब आपको मिलेगा टू, और sine square theta under root है मतलब मॉडुलस लगाइए, लेकिन थीटा क्योंकि फर्स्ट क्वाड्रेंट में है तो साइन थीटा वहां पॉजिटिव होगा, मॉड में पॉजिटिव, तो मॉड को चुपचाप से हटाकर डायरेक्टली साइन थीटा लिख सकते हैं। Two sine theta is the answer, option C correct हो गया क्वेश्चन 41 के लिए। कंसेप्ट क्या सिखाया है ध्यान से देखो, ठीक है। वैसे यहां पर अगर इंटरवल हम चेंज कर देंगे तो आंसर क्या आएगा, मैंने एक इंटरवल बोला था ना आपके लिए कि अगर इंटरवल पाई बाई फोर से पाई बाई टू होता, अगर ये इंटरवल होता यहां पर, तो फिर आंसर क्या आता, कमेंट करके बताना मुझे। अब आगे चलेंगे अगले क्वेश्चन यानी क्वेश्चन नंबर 42 की तरफ। So now we have question number 42। इसमें आपको ये दे रखा है, आपको इसकी वैल्यू बतानी है। अब ये क्वेश्चन हमारे सब्जेक्टिव टेस्ट में भी था, वीटीएस 3 में भी था। कॉस टू पाई बाई थ्री की वैल्यू होती है माइनस हाफ, यानी प्रॉपरली एक्सप्लेन नहीं करूंगा, एक्सप्लेन कर रखा है, वीटीएस 3 का सॉल्यूशन देख लेना, इसी वीडियो का डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर लेना, ठीक है। तो यहां से ना अगर आप इसे कंसीडर करोगे तो y की वैल्यू मिलेगी माइनस टू एक्स, एंड अगर इसे कंसीडर करोगे तो z की वैल्यू मिलेगी माइनस टू एक्स। अब यहां पर आ जाओ, x को x रहने दो, y की जगह माइनस टू एक्स डालो, y की जगह माइनस टू एक्स, z की जगह भी minus two x plus z की जगह माइनस टू एक्स, x की जगह x, ये बनेगा माइनस टू एक्स स्क्वायर, ये है फोर एक्स स्क्वायर, ये है माइनस टू एक्स स्क्वायर। एक बार चेक करिए, सारे कैंसिल होंगे, आपको जीरो देकर जाएंगे, यानी ऑप्शन बी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर 42 के लिए, ठीक है। अब हम चलेंगे असर्शन एंड रीजन टाइप वाले क्वेश्चंस की तरफ, यानी क्वेश्चन नंबर 43, 44 एंड 45। चलिए बेटा, असर्शन एंड रीजन वाले क्वेश्चंस में बेसिकली हमें ऑप्शंस इस तरीके से दिए होते हैं। ऑप्शन ए में क्या बोला है, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Option B में है both assertion and reason are true and reason is not the correct explanation of assertion. Option C में है assertion is true but reason is false. Option D में है assertion is false but reason is true. ठीक है, तो यहां पर देखते हैं जरा असर्शन में क्या है और रीजन में क्या है। रीजन में तो बोला हुआ है for all theta belonging to R set of real numbers we always have this interval for cos theta, मतलब कॉस थीटा का आउटपुट यानी रेंज दे रखा है। मेरा मतलब ये है कि ये स्टेटमेंट सही है, रीजन सही है। ठीक है, असर्शन को देखते हैं। For the given function f of x three minus seven times cos five x, the range of this function is this. ठीक है, तो यहां पर जैसा कि रीजन वाले स्टेटमेंट में बताया गया है, कॉस थीटा का जो आंसर है यानी आउटपुट वो हमेशा इस इंटरवल में होगा। ठीक है, अगर x real है तो 5x भी रियल है, समझ गए। तो अगर एंगल रियल है तो कॉस ऑफ एंगल का आंसर इस इंटरवल में होगा, माइनस वन से वन क्लोज इंटरवल। फंक्शन बनाने के लिए मुझे यहां पर माइनस सेवन लेकर आना पड़ेगा कॉस के साथ। तो माइनस सेवन से जैसे ही पूरी इनइक्वालिटी में मल्टीप्लाई करोगे तो इनइक्वालिटी का साइन चेंज हो रहा है, ध्यान से देखते रहना। ठीक है, अब इसमें आप थ्री ऐड करिए पूरी इनइक्वालिटी में, थ्री प्लस सेवन यानी टेन, बीच में थ्री ऐड करोगे, क्यों ऐड कर रहा हूं थ्री, फंक्शन को देखते रहना। थ्री माइनस सेवन यानी माइनस फोर, बीच वाला फंक्शन हो गया, इनइक्वालिटी को रिवर्स करके लिख दो, माइनस फोर इधर ले आओ, बीच में आपका एफ एक्स और इधर आपका हो जाएगा टेन, यानी आपके फंक्शन का जो रेंज बना तो रेंज हो गया माइनस फोर से ten in the close interval, और यही दे रखा है असर्शन में भी, यानी ये वाला स्टेटमेंट भी सही है। Interestingly reason is the correct explanation of assertion also, मतलब यहां पर ऑप्शन ए को हम मार्क करेंगे एज द करेक्ट ऑप्शन। ठीक है, both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. Question number 44 की तरफ चलते हैं बेटा। So now we have question number 44। इसमें क्या बोला हुआ है, if 1 plus tan x into 1 plus tan four x is equal to 2, x इस इंटरवल में है तो x की ये वैल्यू होगी। असर्शन में ये बोला हुआ है, रीजन में बोला हुआ है if alpha is equal to 36 degree, beta ये दे रखा है 9 डिग्री और इसकी वैल्यू not equal to 1 ये बता रखी है। तो पता नहीं ये ट्रू है या फॉल्स है, एक बार हम चेक करके देखें। मैं पहले रीजन को ही चेक कर रहा हूं। टेन अल्फा प्लस बीटा यानी 36 प्लस 9 डिग्री ऐसे लिख रहा हूं, तो ये टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला बनेगा, यानी टेन 36 plus tan nine upon one minus tan thirty six into tan nine, और ये हो गया टेन फोर्टी फाइव एल एच एस वाला जो कि वन होता है, ठीक है। अब टेन थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स मतलब अल्फा, अल्फा बीटा के फॉर्म में ही लिख लो, नाइन मतलब beta, one minus tan alpha tan beta, ये वन हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, so one into whatever it's the same thing, one minus tan alpha into tan beta is equal to tan alpha plus tan beta, ठीक है। तो अब क्या करते हैं, जरा इस माइनस वाले को उधर शिफ्ट करते हैं, so we are going to have tan alpha plus tan beta, ये तो सेम रहेंगे, ये उधर जाएगा तो पॉजिटिव का tan alpha into tan beta, और इधर आपको वन मिल जाएगा, ये वाला वन, ठीक है ना, बच जाएगा। तो ये पूरा वन के इक्वल है और यहां पर लिख रखा है it is not equal to one, मतलब रीजन वाला स्टेटमेंट फॉल्स है, इसका मतलब असर्शन वाला पक्का ट्रू होगा, असर्शन ट्रू रीजन फॉल्स, तो ऑप्शन सी यहां पर सही होना चाहिए। लेकिन असर्शन वाला ट्रू है या नहीं, चलो इसको चेक करके देखते हैं, ठीक है। तो हम यहां पर क्या करेंगे, इन दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं, ठीक है। तो ये बनेगा आपका one into one plus tan four x plus tan x plus tan x into tan four x that is is equal to two. अब क्या करें, इस वन को उधर ले जाएंगे तो टू माइनस वन यानी वन बचेगा, और ये जो प्रोडक्ट हो रखा है ना tan x tan four x का, इसको भी उधर ले जाएंगे, तो ये है आपका tan four x plus tan x, तो आर एच एस में टू माइनस वन यानी वन, और ये दोनों वहां जाएंगे आर एच एस में, तो ये तो पॉजिटिव है ना, उधर जाके नेगेटिव हो जाएगा, tan x into tan four x, ठीक है। जो चीज आपको आर एच एस में दिख रही है ना, इससे दोनों तरफ डिवाइड कर दो, एल एच एस में भी एंड आर एच एस में भी, इस वाली क्वांटिटी से जो आर एच एस में है, तो ये मिलेगा tan four x plus tan x upon one minus tan four x into tan x. अब क्योंकि इसी चीज से आर एच एस में भी डिवाइड करोगे तो ये वन बन जाएगा आर एच एस वाला, समझ आया, ठीक है। एल एच एस में टेन ए प्लस बी का फॉर्मूला बन गया, देखो ध्यान से, तो आप इसे tan four x plus x लिख सकते हो, गॉट it. और आर एच एस में टेन वन है ना, उसे आप टेन पाई बाई फोर लिख लो। अब यहां पर एंगल को कंपेयर करो, फोर एक्स प्लस एक्स यानी फाइव एक्स बनेगा और ये पाई बाई फोर के इक्वल, तो यहां से आपको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी पाई अपॉन ट्वेंटी, और यही दे रखा है इसने, यानी असर्शन वाला स्टेटमेंट तो ट्रू है। और आंसर क्या आएगा पहले ही बताया जा चुका है, assertion is true reason is false, तो ऑप्शन सी सही होता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर 45 की तरफ।
So now we have question number 45। इसमें क्या है बच्चों, असर्शन का एक स्टेटमेंट है और रीजन में pi radians is equal to 180 degree, तो ये तो सही है, रीजन तो सही है। असर्शन को देखते हैं जरा। Cos 3 pi by 2 plus x, cos 3 pi by 2 plus x मतलब कॉम्प्लीमेंट्री चेंज होगा, cos को हमें sin x में लिखना पड़ेगा, पॉजिटिव या नेगेटिव देख लेते हैं। 3 पाई बाई 2 का मतलब है यहां प्लस x, यानी फोर्थ क्वाड्रेंट में cos पॉजिटिव होता है तो आंसर पॉजिटिव आएगा। Cos 2 pi plus x यानी cos x आएगा, क्यों? क्योंकि 2 पाई प्लस x का मतलब हुआ फर्स्ट क्वाड्रेंट, वहां पर सभी फंक्शन पॉजिटिव होते हैं। ब्रैकेट में आओ, cotangent 3 pi by 2 minus x यानी यहां पर भी कॉम्प्लीमेंट्री चेंज होने वाला है। कोटेंजेंट के लिए हम टेंजेंट ऑफ x लिखेंगे। 3 pi by 2 minus x, 3 pi by 2 यहां पर आएगा, माइनस एक्स यानी तीसरा क्वाड्रेंट जिसमें कोटेंजेंट पॉजिटिव होता है तो आंसर भी पॉजिटिव रहेगा। Cotangent 2 pi plus x again first quadrant की कहानी है, तो ये तो आपका प्लस का कोटेंजेंट एक्स ही रहेगा। मैं सिर्फ इस एक्सप्रेशन को एक बार सिंप्लीफाई करके देख रहा हूं कि ये आरएचएस वाले एक्सप्रेशन यानी 1 के इक्वल आता है कि नहीं। अगर आएगा तो फिर ये ट्रू है, देख लेते हैं, नहीं आएगा तो फॉल्स हो जाएगा। बाहर है sin x into cos x, square bracket में tan x plus cotangent x, तो tan x को ऐसे लिख सकते हैं sin अपॉन कॉस, और कोटेंजेंट को हम लिख सकते हैं cos x upon sin x। ठीक है, इसमें एलसीएम ले लो बेटा, ब्रैकेट के अंदर, बाहर जो है वो चलने दो, sin x into cos x, ये हो जाएगा sin square x plus cos square x, नीचे नीचे बनेगा sin x into cos x। ठीक है, ये बाहर sin x into cos x और ये ऊपर दिख रहा है, कट जाएगा, sin square plus cos square यानी 1। तो ये वो आ गया जो आपके आरएचएस में भी दे रखा था। मतलब ये हुआ कि ये वाला स्टेटमेंट, असर्शन वाला स्टेटमेंट भी सही है, असर्शन ट्रू है, रीजन भी ट्रू है, लेकिन reason is not the correct explanation of assertion, यानी यहां पर आप ऑप्शन बी मार्क करेंगे as the correct answer of this question. ठीक है बच्चों, आई होप आप लोगों को पूरा लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो देर किस बात की, फटाफट इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर दो और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best, bye bye.